सुरचपूर जिला में पुलिस ने रामानुज नगर वप्रेम नगर छेत्र में लगे चार ट्रांसफार्मर से कापर वाइंडिंग ताज चोरी मामले में आठ आरोपियों को ग्रिपतार किया है जिला के रामानुज नगर वा प्रेम नगर थाना चेत्र के चार इस्थानों पर लगे ट्रांसफार्मार के कापर वाइंडिंग तार चोरी मामले पुलिस की संयुक्त टीम ने तत परता पुर्वक पता साजी करते हुए जिला कुरिया, कुर्बा, पेंडरा वा रामानुज न के कापर वाइंडिंग तार को अग्यात ब्यक्ति चोरी के ले गए हैं। रिपोर्ट पर थाना प्रेम नगर में धारा 389 भारती धंड विधान और 136 विद्यूत अधिनियम के ताहत मामला पंजिबत किया था। वहीं दूसरे मामले में विद्यूत का रियला प्रेम नगर क के स्री राम सी पाउले ने थाना प्रेम नगर में रिपोर्ट दाजक रहा ग्राम केदारपूर तुमाठी हई पारा में 16 के भी ट्रांसफार्मर के कापर वाइंडिंग तार को ग्यादबेती चोरी के ले गए हैं। साथ ही ग्राम हरिरपूर और महसपूर में भी लगे ट्र गवाद जिला कोरिया निवासी प्रमोध यम अलोक केरकेटा की गतिविद्या संदिग गटना के पूर्वत दोनों वहां कई बार गुंते देखे गए थे सुजागादबार पर दोनों संदियों को पकड़ कर पुलिश से पुईताच की अर पिन बताया धनफेर सी उद्यान सी राजस्तिग्या संजय कुरे शिवम सुनवानी और गोरे लालग साथ मिलकर के खजुरी पटेल पारा केदारपूर तुम्मा ठीहई पारा में लगे ट्रांसफार्मर से कापर वाइडिंग की तार चोरी किया है पुलिस कड़ी पुछताज करती रही थाना रावान चेत्र के ग्राम हरियरपूर और महसपूर में लगे ट्रांसफार्मर के कापर वाइडिंग तार की भी चोरी इनी के द्वारा किया गया था इसमें पुलिस ने आलो केरकेट्टा पिता रामा केरकेट्टा उम्र 25 वर्स प्रमोत पिता स्वर्गी राजनात उम्र 32 वर्स धनफेर सी पिता नोहरशाय उम्र 30 वर्स उद्यांसी पिता रामलाल उम्र 29 वर्स निवासी इंदरपूर थाना खड़गमा जिला कोरिया राजस तिगा पिता उम्र 22 वर्स निवासी मातीन दाई थाना पेंडरा जिला पेंडरा संजय कुरे पिता स्वर्गी नरायन कुरे उम्र 32 वर्स दोनों निवासी ग्राम दुलारपूर थाना पसान जिला को गृपतार किया जिनके पास से चोरी का कॉलिट कापर वाइंडिंग तार घटा में प्रवक इस्तिमाल की गई बाइक के साथ में आरुपयों को गृपतार किया गया है बने जिला प्रमुक वा ब्लाग प्रमुक रिपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब्च बड़ी न्यूज चैनल 36 गड़ एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूड़ने का